एक सीक्रेट कोड होगा, वो आपको वेरिफिकेशन के लिए आपकी मेल आईडी पे जाएगा। वो सीक्रेट के कोड आपको डालना पड़ेगा। हे गाइस व्हाट्सअप, मैं बहुत ही बढ़िया एंड आई होप आप लोग भी बहुत ही अच्छे होंगे। Welcome back to my YouTube channel the Pharma World, जहां मिलती है आपको फार्मेसी से related updated news, college reviews और बहुत कुछ। तो आज की वीडियो हमारी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होने वाली है और आज की वीडियो का वेट बच्चे एक साल से कर रहे थे। जी हाँ, लास्ट ईयर काफ़ी बच्चों का admission नहीं हो पाया था, अलग अलग वजह थी सबके, तो वो हम डिस्कस नहीं करना चाहते अभी। बट हाँ, जब से उनका admission रिजेक्ट हुआ है, जब से वो इस वीडियो का मतलब इस डेट का वेट कर रहे थे। जी हाँ, 11 जुलाई 2022 admission स्टार्ट हो चुके हैं dipsar dpsru के अंदर। सेशन 2022-23 के जो admission है वो स्टार्ट हो गए हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, इस फॉर्म को भरने से पहले कुछ छोटी-छोटी बातें जिनको आपको मतलब ठीक है यार ध्यान रखना पड़ेगा, जरूरी है। तो आज की वीडियो में हम उन्हीं बातों को याद रखेंगे और आज की वीडियो में यही बताऊंगा कि लास्ट डेट कब है, मेरिट लिस्ट कब आएगी, admission प्रोसेस कब स्टार्ट होगा और बहुत मतलब ठीक है यार पूरी वीडियो देख लेना एंड तक। तो चलिए बिना टाइम का वेस्ट किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले यार मैं शेड्यूल की बात करूँगा तो admission प्रोसेस जो है वो D pharm first year, D M L T first semester और जो हमारे अलग कोर्सेज हैं dpsru W S C S certificate courses और मतलब जितने भी एक साल दो साल के कोर्सेज होते हैं उनकी बात करूँ तो उनके admission जो है वो 11 जुलाई से स्टार्ट हो चुके हैं और उनके जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की वो है हमारी 1 अगस्त 2022। मेरिट लिस्ट जो होगी डिस्प्ले वो हमारी होगी 16 अगस्त 2022 को और admission जो है वो हमारा 29 अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट चलते हैं हम ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के, जिसके अंदर आते हैं हमारे B pharm, B P T, B pharm Ayurvedic, B M L T, B B A, B S C biomedical science, B S S और जितने भी यूजी कोर्सेज होते हैं वो सारे। इनके जो फर्स्ट सेमेस्टर के admission है वो स्टार्ट होंगे 11 जुलाई 2022 से, जो कि कल फॉर्म निकल चुके हैं। 1 अगस्त को लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की, 16 अगस्त से admission की मेरिट लिस्ट शो हो जाएगी और 29 अगस्त से admission स्टार्ट हो जाएगा। बी फार्म थर्ड ईयर में जो admission होते हैं, जिनको हम थर्ड सेमेस्टर जिनको हम लेटरल एंट्री बोलते हैं, जो कि डिप्लोमा के दोनों ईयर कंप्लीट करने के बाद dipsar bpharm के सेकंड ईयर में admission लेते हैं, उन्हें लेटरल एंट्री बोलते हैं। लेटरल एंट्री के जो admission स्टार्ट होंगे वो 11 जुलाई से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। सेम डेट है 1 अगस्त को मेरिट लिस्ट लास्ट डेट है फॉर्म निकलने की और अट्ठारह आठ दो हज़ार बाईस, सोलह अगस्त सॉरी सोलह अगस्त को जो है वो हमारा मेरिट लिस्ट का डिस्प्ले होगा। 29 अगस्त 2022 को admission स्टार्ट हो जाएंगे, सो बी रेडी। एम फार्म की बात करूं तो एम फार्म का भी सेम प्रोसीजर है, 1 अगस्त से जो है हमारा फॉर्म स्टार्ट होगा, क्योंकि एम फार्म के अभी एग्ज़ाम ही चल रहा है हमारे कॉलेज में। 22 अगस्त से जो है वो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की। 5 सितंबर को जो है वो मेरिट लिस्ट डिस्प्ले हो जाएगी और 22 सितंबर को admission स्टार्ट हो जाएंगे। तो I hope आप इन इंपॉर्टेंट डेट्स का याद रखेंगे। इसी के साथ साथ कुछ फीस में भी इंक्रीजमेंट हुई है या नहीं, ये क्वेश्चन मेरे से काफ़ी बच्चों ने पूछा है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि फ़ीस में कोई इंक्रीजमेंट नहीं हुई है। बाकी मैं फ़ीस के लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा, आप उस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि उस प्रोस्पेक्टस के अंदर मैं काफ़ी ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो कि आपको जानना जरूरी है admission लेने से पहले। सो आप वो वाली वीडियो जरूर देख लेना मेरी, मैं एक या दो दिन के अंदर वो वीडियो ला दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है, how to fill या फिर how to apply for the registration form. So सबसे पहले जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, आप उस लिंक पे जाके क्लिक करोगे तो आपको नॉर्मली जो साइन अप साइन इन का ऑप्शन आता है, लाइक फेसबुक व्हाट्सअप पे, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हमने साइन अप कर रखा है यार, तो वैसे ही साइन अप का ऑप्शन आता है। साइन अप करोगे, आपके जो एक सीक्रेट कोड होगा वो आपको वेरिफिकेशन के लिए आपकी मेल आईडी पे जाएगा, वो सीक्रेट के कोड आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जब आपका साइन अप हो जाएगा तो साइन इन का ऑप्शन आएगा। साइन इन में क्या करना है, आपको अपनी सारी डिटेल्स सही सही फिल करनी है जो आपका चारों साल आने वाले दो साल तीन साल चार साल तक कंटिन्यू चलेगा वो ही डालनी है। ठीक है, डिटेल्स मैं बार बार कह रहा हूँ, डिटेल्स जो है बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि admission के टाइम पे अगर आपने कुछ फॉर्म फिल करने में भी दिक्कत कर दी ना तो admission के टाइम पे admission में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। सो फिल जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से भरना। फॉर्म फिल करने के बाद जो होता है एक रजिस्ट्रेशन डिटेल्स आती है, उसकी कंफर्मेशन मांगेगा आपसे। वो कंफर्म करने के बाद नेक्स्ट पेज पे जाइएगा तो उस पर आएगा एक्टिवेट योर अकाउंट। अपना अकाउंट एक्टिवेट करने के बाद आपको एक एक्टिवेशन कोड मिलेगा, वो एक्टिवेशन कोड आपको संभाल के रखना पड़ेगा। उस एक्टिवेशन कोड को आप अपने वेलकम विंडो में डालेंगे जब आप लॉगिन करेंगे, user name plus activation code, इन दो, यहाँ पे कोई भी पासवर्ड की जरूरत नहीं है, बस एक्टिवेशन कोड से ही आप लॉगिन कर सकते हैं। जो भी आप यूज़र नेम क्रिएट करेंगे वो यूज़र नेम डालेंगे, एक्टिवेशन कोड डालेंगे, सबमिट कर देंगे, आपका लॉगिन हो जाएगा। पासवर्ड लॉगिन का भी ऑप्शन होता है, अगर आपने जो पासवर्ड रखा है आप उससे लॉगिन करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है यहाँ पे। और लॉगिन करने के बाद जितनी भी डिटेल्स है, आप लेटरल एंट्री में admission लेना चाहते हैं, बी फार्म में, डी एम एल टी कौन से कोर्स में admission लेना चाहते हैं, उस पर क्लिक करना है, राइट का क्लिक करना है, सबमिशन कर देना है। कोर्स ऐड करना है, एप्लीकेशन डिटेल्स जो भी आपकी डिटेल्स है वो करना है, अपने फोटो एंड सिग्नेचर्स जो अपलोड करने हैं, एजुकेशन डिटेल आपने टेंथ ट्वेल्थ कहाँ से करी है, इससे पहले कौन कौन से कोर्स एडिशनल कोर्स कर सके हैं, जो भी डिटेल्स आपको फिल करनी है अपने एजुकेशन से रिलेटेड वो फिल करना है, जो डॉक्यूमेंट्स है उसको अपलोड करके आगे प्रोसीड करना है। याद रखना फोटो को अपलोड करने में और सिग्नेचर को अपलोड करने में काफ़ी दिक्कत होती है, सो उसका साइज़ जो होता है वो 4.5 point five into three point five centimetre होना चाहिए साइज़ में, और रिजोल्यूशन जो है वो 100 रिजोल्यूशन से ज़्यादा, मतलब 100 के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, दोनों फोटो भी और सिग्नेचर भी।
अपलोडिंग में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, सो यार अपलोडिंग बड़े ध्यान से करना। सेव एंड प्रोसीड करके सबमिट कर देना। आपके पास एक कंफर्मेशन एक्नॉलेजमेंट स्लिप आ जाएगी, उस स्लिप का प्रिंट आउट लेना मत भूलना, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके साथ साथ आई होप कि आप लोग पूरा एप्लीकेशन फॉर्म बिना किसी प्रॉब्लम के फिल कर देंगे। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप स्टूडेंट dpsru स्टूडेंट हेल्पलाइन पे कॉल करके पूछ सकते हैं। नहीं भी अगर कोई कॉल रिसीव करता है तो आप डायरेक्ट हमारे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो, हम जहाँ तक होगा हम आपसे बात करने की कोशिश करेंगे और आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सो, फटाफट जाओ यार, फॉर्म फिल करो और एडमिशन ले लो dipsar में, क्योंकि कई सारे नए कोर्सेज भी आ गए हैं, जैसे बीएससी, मुझे नहीं बताना था ये, मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। अभी के लिए जान लो कि बीएससी बायोमेडिकल जिसको बी फार्म नहीं मिल रहा है, बीएससी नर्सिंग करनी है तो वो भी हमारे कॉलेज से कर सकता है। मिलते हैं नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय टाटा। बने रहिए हमारे साथ dipsar dpsru के बारे में और अपडेट जानने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फार्मेसी से रिलेटेड और कंटेंट लेकर के। Bye bye, take care.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap.